Hey friends, welcome to Asian Drama Station. आज मैं क्यूट, रोमांटिक एंड इमोशनल सा high school Indonesian movie explain करूंगी जिसका नाम है After Met You. ये मूवी आप सबको आपके स्कूल डेज की याद जरूर दिलाएगी, तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। मूवी की स्टार्टिंग में हम Ari Irham को देखते हैं जो कि एक हाई स्कूल स्टूडेंट होने के साथ साथ फेमस डीजे भी है। इंडोनेशिया के ऑलमोस्ट सभी लोग इसे जानते हैं, स्कूल में भी बहुत पॉपुलर है। बंदे की आज तक टोटल 111 गर्लफ्रेंड रह चुके हैं एंड आज वो अपने 112 नंबर गर्लफ्रेंड अलीका से भी ब्रेकअप कर लेता है। बंदे को कमिटमेंट में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं है, पूरा का पूरा प्ले बॉय है। फिर भी स्कूल के ऑलमोस्ट सभी गर्ल्स इस टॉक्सिक आरी एंड इसके गैंग पर मरते हैं, इस बेचारे को छोड़कर। फ्रेंड्स को आरी के ब्रेकअप के बारे में पता चलता है तो वो लोग उसे प्ले बॉय बोलने लगते हैं। आरी कहता है मैं गर्ल्स के पीछे नहीं भागता, गर्ल्स मेरे पीछे भागते हैं। तभी साइड से स्कूल की कोल्ड हार्टेड क्लास टॉपर आरा कहती है क्या? सभी शॉक्ड होकर उसे देखने लगते हैं क्योंकि आज तक उसे किसने भी बोलते हुए नहीं सुना था। वो जल्दी से चली जाती है। आरी के फ्रेंड्स को आइडिया आता है, वो आरी को चैलेंज करते हैं, चल आरा को पटा के दिखा। आरी अपने आप से कुछ ज़्यादा ही ऑब्सेस्ड है, उसे लगता है कि आरा को पटाना उसके बाएं हाथ का काम है। वो चैलेंज एक्सेप्ट करता है। नेक्स्ट डे आरी का एक म्यूजिक एल्बम लॉन्च होने वाला था। प्रोड्यूसर मिस्टर यूसुफ किसी मीटिंग में फंसे हुए थे, सो उन्होंने अपनी बेटी को भेजा होता है जो कि कोई और नहीं हमारी कोल्ड हार्टेड क्वीन आरा होती है। आरी उसे देखकर शॉक्ड होने के साथ साथ खुश भी होता है। पूछता है तुमने बताया नहीं कि तुम मिस्टर यूसुफ की बेटी हो। हमारी कोल्ड हार्टेड क्वीन कहती है बताना ज़रूरी नहीं समझा। म्यूजिक एल्बम सक्सेसफुली लॉन्च हो जाता है। देन प्रेस कॉन्फ्रेंस स्टार्ट होता है जहां ना चाहते हुए भी आरा को आरी के म्यूजिक की तारीफ करनी पड़ती है। यहां भी आरी अपना फ्लर्टिंग जारी रखता है। जब उसे पूछा जाता है कि उसने कोलैबोरेशन के लिए मिस्टर यूसुफ की कंपनी को ही क्यों चूज किया, कहता है क्योंकि प्रोड्यूसर की बेटी बहुत खूबसूरत है। आरी के फैन गर्ल्स जलस होते हैं और आरा उसे गुस्से से देखती रहती है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद आरी अपने मैनेजर से आरा की इन्फॉर्मेशन निकलवाता है तो उसे पता चलता है कि आरा की मॉम नहीं है, डैड हमेशा काम में बिजी रहते हैं, वो अपनी छोटी बहन का ख्याल रखने में बिजी रहती है। घर जाते वक्त आरी आरा को लिफ्ट देना चाहता था बट वो मना कर देती है। आरी कहता है प्रेस कॉन्फ्रेंस में तो तुम मेरी बहुत तारीफ कर रही थी और अभी रूड बिहेव कर रही हो। आरा क्लियर कर देती है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में उसने जो कुछ कहा वो सब उसे उसके डैड ने बोलने बोला था। उसके म्यूजिक को लेकर आरा एंड उसके डैड के विचार बिल्कुल भी सेम नहीं है। डैड को लगता है कि आरी टैलेंटेड है बट आरा को लगता है कि आरी के म्यूजिक में कोई फीलिंग ही नहीं है। वो कहती है म्यूजिक में ना फीलिंग होनी चाहिए, तुम्हारे म्यूजिक की तरह नहीं यूट्यूब से तीन चार वीडियोस देख लिए देन लैपटॉप में कुछ बना लिया और उसे म्यूजिक का नाम दे दिया। और हाँ, तुम्हें लगता है ना कि हर लड़की तुम्हारे पीछे पागल है, तो वो सब तुम्हारे म्यूजिक टैलेंट की वजह से पागल नहीं है, तुम्हारे लुक्स और जो हर वक्त फ्लर्ट करते फिरते हो ना इस वजह से है। वो लोग तुम्हारे म्यूजिक को पसंद नहीं करते, इसीलिए तो तुम्हारे मिलियंस ऑफ फॉलोअर्स होने के बाद भी बस दस परसेंट लोग ही तुम्हारे एल्बम को खरीदते हैं। वो उसकी और इंसल्ट करती तभी उसका ड्राइवर आता है, वो उसके साथ जाने लगती है। आरी चिल्लाकर कहता है मेरी गर्लफ्रेंड को ठीक से घर छोड़ना। घर आकर स्ट्रेस आउट हो जाता है, सोचने लगता है क्या मेरा म्यूजिक इतना बेकार है। देन जैसे तैसे अपने आप को मोटिवेट करता है, डिसाइड करता है वो अपना नेक्स्ट एल्बम हिट बनाकर ही रहेगा। सो जाता है, आधी रात को फिर से उठ जाता है, फ्रस्ट्रेट होकर कहता है उसने मेरे म्यूजिक को फीलिंगलेस क्यों बोला। नेक्स्ट डे स्कूल में अलीका आरा को रोकती है, अपने एंड आरी के ब्रेकअप के लिए उसे ब्लेम करने लगती है। आरी आता है, आरा को आरिस बेबी बोलता है। अलीका गुस्सा होती है, कहती है अगर तुम मुझे इससे सुंदर लड़की के लिए छोड़ते तो मैं मान लेती, बट इसकी जैसी लड़की के लिए। आरा कहती है क्या मतलब तुम्हारा, किसकी जैसी लड़की? मुझे ब्लेम करने से पहले ना सब कुछ पता लगाना, समझी। क्लास में आस्का नाम का एक न्यू ट्रांसफर स्टूडेंट आता है। वाइस प्रिंसिपल उसे सबसे मिलवाते हैं। आस्का क्यूट एंड स्मार्ट था तो गर्ल्स को ज्यादा ही एक्साइटेड हो जाते हैं और वही आरी गुस्से में लग रहा होता है। वाइस प्रिंसिपल आस्का को आरा के साथ बैठने बोलते हैं। नॉर्मल स्टूडेंट की तरह दोनों एक दूसरे को हाई हेलो करते हैं। देन ब्रेक में आस्का को स्कूल दिखाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी आरी को दी जाती है। दोनों की बातों से पता चलता है कि दोनों एक दूसरे को पिछले दस सालों से जानते हैं, बट किसी एक रीजन की वजह से पिछले तीन सालों से आरी आस्का से बात नहीं करता। आस्का उससे फिर से फ्रेंडशिप करने की कोशिश करता है बट आरी नहीं करता, चला जाता है। उसके जाने के बाद वहाँ आरी की एक्स गर्लफ्रेंड अलिका आती है, आस्का से फ्लर्ट करने लगती है। बेचारा इनोसेंट बंदा कुछ समझ ही नहीं पाता, जबरदस्ती उसका मोबाइल लेती है, देन अपने नंबर पर कॉल करती है, देन नंबर सेव कर लेती है। आस्का वाज लाइक ये सब क्या था। वहाँ आरी के फ्रेंड्स उसका मजाक उड़ाने लगते हैं। आरा तो उससे नहीं पटेगी। आरी कॉन्फिडेंटली कहता है मैं उसे अपनी 113 नंबर गर्लफ्रेंड बना कर ही रहूंगा। फ्रेंड्स मिलकर दस हजार का बेट लगाते हैं। आस्का क्लास में आता है तो आरा को अकेले पढ़ता हुआ देखता है। दोनों स्टडीज को लेकर बातें कर ही रहे थे तभी आरी एंड फ्रेंड्स आते हैं। आरी का एक फ्रेंड कहता है लगता है आरी से पहले ये नोबिता आरा को पटा लेगा। आरी ज्यादा कुछ रिएक्ट नहीं करता। रात को आरी आरा के Instagram के पोस्ट चेक करता है तो उसे आरा के फेवरेट डिश के बारे में पता चलता है। वो अपने मैनेजर को कॉल करके आरा के डैड मिस्टर यूसुफ का एड्रेस मांगता है। मैनेजर कहता है इतने रात को तुझे उनका एड्रेस क्यों चाहिए, तुझे अपने लिए शुगर डैडी चाहिए क्या? आरी उसे चुपचाप एड्रेस देने बोलता है, वो सेंड कर देता है। बट वहाँ जाने से पहले ही आरी के डैड आ जाते हैं। एंड हर एक इंडोनेशियन मूवी एंड ड्रामा की तरह यहाँ भी हीरो की अपने डैड से बिल्कुल नहीं बनती। वो बिना कुछ बोले आरा से मिलने निकल पड़ता है। वहाँ आरा की छोटी बहन देखती है कि कोई आया है। वो आरा से पूछती है क्या ये हैंडसम लड़का तुम्हारा बॉयफ्रेंड है? आरा देखती है कि आरी है। वो गुस्से में नीचे आती है, इतने रात को यहाँ क्या कर रहे हो? आरी अपनी फ्लर्टिंग स्टार्ट कर देता है। वो इरिटेट होकर जाने लगती है। वो उसे रोककर उसे उसका फेवरेट स्नैक देता है। वो ज़्यादा कुछ नहीं कहती, लेकर जाने लगती है एंड देन उसे भी जाने बोलती है। आरा ने उसका गिफ्ट एक्सेप्ट किया। इस खुशी में आरी नाचने लगता है। आरा डोर ओपन करती है, जाने बोलती है। नेक्स्ट डे आरी आरा के सीट पर बैठता है। आस्का से कहता है ये मत सोचना कि मैं तुझसे बात करने आया हूँ।
तभी आरा आती है, उसे अपने सीट से उठने बोलती है, वो नहीं उठता। वो इरिटेट हो जाती है। आजका उठकर दूसरे सीट पर बैठ जाता है एंड उसे अपने सीट पर बैठने बोलता है। आरी कहता है, इतना टाइम वेस्ट क्यों किया, पहले ही चला जाता। आरा गुस्से में बैठती है। टीचर आती है, वो कंप्लेन करती है। टीचर, आरी यहाँ बैठकर मेरा होमवर्क कॉपी कर रहा है। टीचर चिल्लाती है। आरी जल्दी से अपने सीट पर चला जाता है। आस्का कहता है, तुम तो बहुत बुरी हो। वो कहती है, वो यही डिजर्व करता है। नेक्स्ट डे आस्का शॉपिंग करने गया होता है। यहाँ भी आरी की एक्स अली का टपक पड़ती है। उसे रोककर पूछती है, तुम यहाँ? ओ, तुम मुझे फॉलो कर रहे हो। बेचारा डर जाता है, कहता है नहीं तो। देन जाने लगता है, बट वो उसे ज़बरदस्ती अपने साथ लेकर जाती है। नेक्स्ट डे कैंटीन में आस्का आरा के साथ बैठकर लंच कर रहा था। तभी फिर से उसे ढूंढते हुए अलिका आती है। उसे देखते ही आस्का चुप जाता है। अलिका को वो नहीं दिखता तो वो कॉल करती है। वो मोबाइल एक स्टूडेंट के सूप में रख देता है। वो स्टूडेंट बेचारे आस्का की सिचुएशन समझ जाता है, पूरी तरह से उसकी हेल्प करता है। अलिका चली जाती है तो आस्का भी जल्दी से वहाँ से चला जाता है। देन आरी आता है, फिर से फ्लर्ट करने लगता है। वो इस बार बहुत ज़्यादा इरिटेट हो जाती है, कहती है तुम्हें सीधी बात समझ नहीं आती क्या, मैं तुम्हें इंटरेस्टेड नहीं हूँ, मेरा पीछा छोड़ो। क्लास में टीचर तीन तीन स्टूडेंट का ग्रुप बनाते हैं। सभी ग्रुप को एक सॉन्ग बनाने का प्रोजेक्ट दिया जाता है। आरा उसके टीम में है, ये देखकर आरी बहुत खुश होता है। कैंटीन में आरा ने उसकी इंसल्ट की, फिर भी उस पर कोई असर नहीं पड़ता। स्कूल के बाद उसका वेट करने लगता है। वो बहाना बनाती है कि उसे कार से जाना नहीं पसंद, तो आरी अपने फ्रेंड से स्कूटर लेता है। आरा और कुछ नहीं कह पाती। पूरे रास्ते वो उसे दूर रहने की कोशिश करती है, बट आरी किसी न किसी बहाने से उसके क्लोज आता रहता है। देखते देखते आरा का घर आ जाता है। उसकी सिस्टर बेबी भागते हुए नीचे आती है। आरा से पूछती है, ये तुम्हारा बॉयफ्रेंड है ना? आरा उसे चुप होने बोलती है। आरी अपने आप को इंट्रोड्यूस करता है। उतने में आरा के डैड मिस्टर यूसुफ आते हैं, जो कि बहुत ही कूल टाइप के हैं। वो आरा को आरी के साथ देखकर खुश होते हैं। दोनों की बात आगे बढ़ाने के लिए वो दोनों को रेस्टोरेंट अपने लिए कुछ लाने भेजते हैं। एंड जब दोनों पहुंच जाते हैं तो आरी को टेक्स्ट करके बोलते हैं कि मैंने अपने लिए खाना ऑनलाइन ऑर्डर कर दिया है, तुम दोनों वही डिनर कर लेना। मैसेज पढ़कर आरी स्माइल करता है एंड देन बहुत सारे डिशेस ऑर्डर करता है। आरा कंफ्यूज होती है तो वो उसे उसके डैड का मैसेज दिखाता है। वो गुस्सा होती है एंड कहती है, तुमने जानबूझकर मुझे फंसाया। उसका ध्यान मोबाइल में था तो वो कहती है, आरी इरम मैं कुछ पूछ रही हूँ। आरा के मुझसे अपना फुल नेम सुनकर कहता है, आज का दिन मेरे लिए बेस्ट है, तुमने मेरा फुल नाम लिया। आरा उसे फालतू की बातें करने मना करती है, बट एट लास्ट दोनों खाना एंजॉय करते हैं। आरा को भी वो थोड़ा थोड़ा पसंद आने लगता है। नेक्स्ट डे म्यूजिक रूम में आस्का एंड आरा प्रोजेक्ट को लेकर डिस्कशन कर रहे होते हैं। कुछ देर बाद आरी आता है। दो वीक के अंदर उन्हें सॉन्ग रेडी करना होगा। आरा को टेंशन होने लगती है कि कौन लिरिक्स लिखेगा, कौन सॉन्ग कंपोज करेगा एंड कौन गाएगा।
आस्का कहता है, तुम लिरिक्स लिखना एंड आरी तो है ही हमारा म्यूजिक कंपोजर। बट आरा को लैपटॉप में बनाया हुआ फीलिंगलेस म्यूजिक नहीं चाहिए था, उसे रियल इंस्ट्रूमेंट वाला म्यूजिक चाहिए था। मतलब वो इनडायरेक्टली फिर से आरी के म्यूजिक की इंसल्ट करती है। आरी को गुस्सा आता है, वो उसे बार बार उसकी म्यूजिक की इंसल्ट करने मना करता है। आरा पूछती है, सच बताओ तुम्हें गाना आता है? अच्छा गाना छोड़ो, कोई रियल म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाना आता है? वो कुछ नहीं कहता, गुस्से में वहाँ से निकल जाता है। देन अपना पूरा फ्रस्ट्रेशन कार में आकर चिल्ला चिल्ला कर निकालता है। मूड ठीक करने के लिए अपने फ्रेंड्स के साथ डीजे पार्टी में जाता है। एक फैन गर्ल उससे मिलने आती है, बट ये फैन गर्ल कुछ ज्यादा ही पागल थी। वो आरी को अपना हस्बैंड समझती थी, उसे अपने साथ घर लेकर जाना चाहती थी। सभी फ्रेंड्स आरी को बचाने के चक्कर में पिट जाते हैं। एट लास्ट मैनेजर जैसे तैसे उस पागल फैन गर्ल को रोकता है एंड आरी एंड फ्रेंड्स जल्दी से वहाँ से भाग जाते हैं। Next day Ara and Aska canteen में प्रोजेक्ट को लेकर बातें कर रहे थे, तभी वहाँ अलीका आती है। दोनों को साथ देखकर जेलस होती है, बार बार आस्का को आवाज देने लगती है। आरी आता है, गुस्से में चली जाती है। आरी भी जेलस होकर जाने लगता है। आरा उसके पीछे जाती है। इसी के साथ ये पार्टी यहीं पर एंड हो जाता है। अगर video अच्छा लगा हो तो प्लीज़ video को लाइक कर देना, चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। बाय।